परिचाए चात्रो, क्या तुम चानते हो कि बहुपद क्या होता है? सर, बहुपद एक ऐसा व्यंचक होता है जिसमें दो से ज्यादा बीजिये पद होते हैं. और क्या तुम बता सकते हो कि यहां किस प्रकार का बहुपद है? Sir, क्या ये दुइघात बहुपद है? सही, या दुइघात बहुपद है. जब हम इस बहुपद को شूने के बराबर करते हैं, तो हमें दुइघात समिकरन प्राप्थ होता है. आज हम दुइघात समिकरन के बारे में विस्तार से अधियन करेंगे. उद्देश्य इस पाट के अंत में आप निम्न करदे में सक्षम हो जाएंगे दुई घात समीकरण को समझना गुडन खंडों द्वारा दुई घात समीकरण को हल करना दुई घात समीकरण का पून वर्क बना कर हल करना मूलों की प्रकृती समझाना दुई घात समीकरण दुई घात समीकरण का एक उधारण इस प्रकार है यहा इसे दुई घात यानी कोईडरेटिक बनाता है कोईडरेटिक नाम कोईट से आया है जिसका अर्थ वर्ख होता है क्योंकि चर वर्ग हो जाता है जैसे X वर्ग इसे घाद दो का समीकरण भी कहते हैं क्योंकि X पर दो लगा होता है दोई घाद समीकरण का मानक रूप इस प्रकार है AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 यहां अक्षर A, B और C गुणांख है इनका मान कुछ भी हो सकता है केवल A शूने नहीं हो सकता अक्षर X एकचर या अग्यात है दोई घाद समीकरण का उधारण हम जाच करेंगे कि दिया गया समीकरण दोई घाद समीकरण है या नहीं हल यहां LHS बराबर X तीन एक्स जमा 4 बराबर तीन एक्स का वर्ग जमा 4 एक्स के अताह एक्स गुणां तीन एक्स जमा 4 बराबर एक्स वर्ग जमा 1 को पुना इस प्रकार लिखा जा सकता है इसलिए हमें दो एक्स का वर्ग जमा 4 एक्स घटा 5 बराबर शूने प्राप्थ होता है तीन एक्स का वर्ग जमा 4 एक्स बराबर एक्स वर्ग जमा 5 यह एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शूने के रूप में है अताहा दिया गया समिकरण दुई घाट समिकरण है। जमा C बराबर शूने का मूल कहते हैं, जहां A शूने नहीं है। हम ये भी कह सकते हैं कि X बराबर अलफा दुई घाट समिकरण का हल है। यहां ये समिकरण को संतुष्ट करता है। दुई घाट बहुपद AX वर्ग जमा BX जमा C के 0 यक और दुई घाट समिकरण AX का वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 के मूल समान होते हैं। गुणन खंडों द्वारा दुई घाट समिकरण का हल एक समिकरण X वर्ग घाटा 9X जमा BX बराबर 0 लीजिए। हल चरण एक पहले दुई घाट समिकरण X वर्ग घाटा 9X जमा BX बराबर 0 का गुणन खंडन कीजिए। चरण दो दो ऐसी संख्याएं प्राप्त कीजिए जिनका योग 9 हो और जिनका गुणन फल 20 हो। ये संख्याएं 4 और 5 हैं. X घाटा 4, X घाटा 5 बराबर 0। चरण 3 अब X का ऐसा मान प्राप्त कीजिए कि इन कोश्ठकों का गुणन फल 0 हो। इसका अर्थ है कि या तो X घाटा 4 बराबर 0 या X घाटा 5 बराबर 0 होगा। अताह X बराबर 4 या X बराबर 5 है। आप इन उत्तरों की जाच समीकरण में 4 और 5 को रखके कर सकते हैं। X कवर्क घाटा 9 X जमा 20। मान 4 रखने पर हमें ये प्राप्त होता है। 4 कवर्क घाटा 9 गुणा 4 जमा 20 बराबर 16 घाटा 36 जमा 20 बराबर 0। मान 5 रखने पर हमें ये प्राप्त होता है। 5 कवर्क घाटा 9 गुणा 5 जमा 20 बराबर 25 घाटा 45 जमा 20 बराबर 0। इन तीन आसान चर्णों को याद रखे और आप दुई घाट समीकरण को हल करने में सक्षम हो जाएंगे। उधारण मान लिजिए कि हम एक्स वर्ग घाटा 5 एक्स जमा 6 बराबर 0 को हल करना चाहते हैं। हम दुई घाट का गुणन खंड करने के लिए दो ऐसी संख्याओं को प्राप्त करेंगे जिनका योग घटा 5 हो और जिनका गुणन फल 6 हो। अब घटा 3 गुणन घटा 2 बराबर 6 और घटा 3 जमा घटा 2 बराबर घटा 5 प्राप्त होता है। अथा ये दो संख्याओं घटा 3 और घटा 2 हैं। हमें दो संख्याओं घटा 3 एक्स घटा 2 एक्स का प्रेयोग घटा 5 एक्स को लिखने के लिए करते हैं और गुणन खंड करते हैं। अतहा, गड़ना करने पर हमें x घटा 3 बराबर 0 या x घटा 2 बराबर 0 प्राप्थ होगा. इस प्रकार x बराबर 3 या x बराबर 2 ये दो हल हैं. उधारण अब माल लिजिए कि हम x कवर्ग घटा 3x घटा 2 बराबर 0 को हल करना चाहते हैं. हम ऐसी दो संख्याओं को प्राब्त करेंगे जिनका योग घटा 3 और जिनका गड़न फल घटा 2 हो. आप चाहें जितनी भी कोशिश कर लें, आपको ऐसी दो संख्याओं नहीं मिलेंगी, अताहा इस समीकरन का गड़न खंड नहीं होगा. इसके लिए हमें एक अलग तरीके की जरूरत होगी. उसे हम अगली स्क्रीन में सीखेंगे. दुई घात समीकरन का पूर्ण वर्ग बना कर हल. यदि समीकरन का गड़न खंड नहीं होता है, तो इस विधी से दुई घात समीकरन को हल करते हैं. किसी बीजिये व्यानजक को एक वर्ग जमा, एक अन्य पत के रूप में लिखना सुविधा जनक होता है. दूसरा बद, एक्स के गुणांग को दो से विभाजित करके वर्ग बना कर प्राप्त करते हैं. किसी भी दुई घात समीकरन को इस विधी से हल करने के लिए पुनर वैवस्थित कर सकते हैं. इस उधारन को देखें. माले हम एक्स वर्ग जमा छे एक्स को एक्स वर्ग जमा एक और पत के रूप में फिर से लिखें. एक्स का गुणांग छे है. छे को दो से विभाजित करते हैं और इसका वर्ग करने से नौ प्राप्त होता है. एक्स वर्ग जमा छे एक्स बराबर एक्स वर्ग जमा छे एक्स जमा नौ घटा नौ बराबर एक्स जमा तीन का वर्ग घटा नौ. उधारण 2x का वर्ग जमा 20x जमा 3 बराबर 0 को हल कीजिए एक्स वर्ग को प्राप्ट करने के लिए 2x वर्ग जमा 20x जमा 3 बराबर 0 को पुना लिखे यह इस प्रकार होगा यहाँ एक्स का गुणांक 10 है 10 को 2 से विभाजित कीजिए और 25 प्राप्ट करने के लिए इसका वर्ग कीजिए यह इस प्रकार होगा हम जानते हैं कि 2x वर्ग जमा 20x जमा 3 को पुना लिखा जा सकता है इसलिए हम समीकरण को निम्न रूप में पुना लिख सकते हैं दोनों पक्षों को दो से विभाजित करने पर हमें 23.5 प्राप्त होता है दोनों पक्षों का वर्ग मूल लेने पर हमें x बराबर घटा 0.152 या x बराबर घटा 9.85 प्राप्त होगा मूलों का चरित्र समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर 0 का मूल निम्न दिया गया है यहाँ बी वर्ग घटा 4ac निश्चित करता है कि दोई घट समीकरण ax वर्ग जमा bx जमा c बराबर 0 के मूल वास्तविक हैं या नहीं बी वर्ग घटा 4ac को दोई घट समीकरण का विविक्तिकर कहते हैं यदि बी वर्ग घटा 4ac बराबर 0 से तो दोई घट समीकरण के दो भिन वास्तविक मूल होते हैं यदि बी वर्ग घटा 4ac बराबर 0 हो तो दोई घट समीकरण के दो भिन वास्तविक मूल होते हैं यदि बी वर्ग घटा 4ac छोटा है 0 से तो दोई घट समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होता है उधारण मान लीजिए कि हम x वर्ग घटा 3x घटा 2 बराबर 0 को हल करना चाहते हैं. मानक रूप a x का वर्ग जमा b x जमा c बराबर 0 से इसकी तुलना करने पर हम a बराबर 1, b बराबर घटा 3 और c बराबर घटा 2 प्राप्थ करते हैं. आईए इन मानों को सूत्र में रखकर और गड़ना करने पर हमें 3 जमा या घटा वर्ग मूल 17 बटे 2 प्राप्थ होता है. ये हल सही है. हल करने के लिए व्यापक सूत्र दिया था. सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं. एक्स चरवाला एक दुईखा समिकरण ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शूने के रूप का होता है. जहां ए, बी, सी वास्तविक संख्याएं और ए शूने के बराबर नहीं है. किसी वास्तविक संख्याएं अल्फा को दुईखात समिकरण ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शूने का मूल कहते हैं. यदि ए अल्फा वर्ग जमा बी अल्फा जमा सी बराबर शूने हो. दुईखात बहुपद ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी का शून्यक और दुईखात समिकरण ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शूने का मूल समान होता है. यदि हम ए एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी ए शूने के पराबर नहीं है. इसका दो रेखिक गुणन खंडों में गुणन खंडन कर सकें, तो प्रते गुणन खंड की शूने से सम्तुलेता स्थापित करके दुईखात समिकरण ए एक्स का वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शूने प्राप्त किया जा सकता है. किसी दुईखात समीकरण को पूर्ण वर्क बना कर भी हल कर सकते हैं दुईखात सूत्र, दुईखात समीकरण AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 के मूल निम्न प्रकार के होते हैं किसी दुईखात समीकरण AX का वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 में होता है यदि BX घटा 4AC शून से पड़ा है तो दुईखात समीकरण के दो भिन वास्तविक मूल होते हैं यदि BX घटा 4AC बराबर 0 है तो दुईखात समीकरण के दो बराबर यानि समपाती वास्तविक मूल होते हैं यदि पीवर्ग घटा 4AC छोटा है 0 से तो दुईखा समिकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होता है यदि पीवर्ग वास्तविक मूल नहीं होता है